Hello everyone, welcome to Shivangi Jaiswal classes. In this video I am going to discuss about structure of human eye. हम लोग ह्यूमन आई के बारे में डिस्कस करेंगे और उसकी डिटेल स्टडी करेंगे कि एक्सटर्नली वो कैसे प्रोटेक्टेड है, इनसाइड कैसे प्रोटेक्टेड है और वो कैसे काम करता है, क्या-क्या लेयर्स होते हैं। Everything we will discuss in this video. So start करते हैं, हम बात करते हैं ह्यूमन आई के बारे में। तो सबसे पहले बात करें, अगर ह्यूमन आई की हम बात करते हैं, so human eye is a sense organ, ठीक है, ये हमारा एक सेंस ऑर्गन है। आपको पता है कि there are five sense organs in our body, out of which eye is also a sense organ. और ये एक कॉम्प्लेक्स सेंस ऑर्गन है, यानी इसका स्ट्रक्चर काफ़ी कॉम्प्लेक्स है, यानी कि स्ट्रक्चर भी कॉम्प्लेक्स है, फंक्शन भी काफ़ी कॉम्प्लेक्स है, काफ़ी जटिल जटिल संरचना है, ठीक है। अब बात ये आती है कि ये एक सेंस ऑर्गन है तो ऑब्वियसली बात है सेंस करती है। क्या करती है सेंस? ये हमको प्रोवाइड करती है सेंस ऑफ विजन। क्या प्रोवाइड करती है? सेंस ऑफ विजन, यानी हमें देखने में हेल्प करती है। देखने में हेल्प क्या, देखने का काम ही करती है, ठीक है। तो हम किसी भी चीज़ को देख पाते हैं, ये किसकी वजह से कर पा रहे हैं? आई की वजह से, क्योंकि हमारे पास दो आँखें हैं उनकी वजह से, ठीक है। तो सेंस ऑफ विजन प्रोवाइड करता है हमें आई। हमें आसपास की जो इन्फॉर्मेशन है, हमको इन्वायरमेंट, हमारे चारों तरफ जो चीज़ें चल रही हैं उस इन्वायरमेंट की इंफॉर्मेशन लेने में हमको हेल्प करता है, क्योंकि हम देख कर चीज़ों को समझ पाते हैं, हम देखते हैं तो फिर ये हमको इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है बाहर की, और through this information our brain क्या करता है, वो इंटरप्रेट करता है, उसको समझाता है कि हाँ हम ये क्या चीज़ देख रहे हैं, वो क्या चीज़ है, ये समझाने का काम ब्रेन करता है, लेकिन देखने का काम क्या करता है, आई करता है, ठीक है। तो आई क्या करता है, गैदर करता है इंफॉर्मेशन को, गैदर दी इंफॉर्मेशन, क्या करता है, इंफॉर्मेशन को गैदर करता है, ठीक है। Gather the information from our environment, हमारे आसपास जो चीज़ें हो रही हैं वो हम देख पाते हैं थ्रू आवर आई, ठीक है। और ब्रेन क्या करता है, ब्रेन उसको इंटरप्रेट कर देता है, समझा देता है हमको, ठीक है। जो भी हमारे आई के विजन के अंदर होगा, यानी आई के जो पावर है, पावर ऑफ विजन है, यानी जो भी जितनी दूर तक की चीज़ें हम देख पाते हैं उतनी हम, हमारा आई हमको अवेलेबल कराता है देखने के लिए, ठीक है। चलिए अब आगे बात करते हैं, तो आई हमारा कैसे इतनी तेज़ी से काम कर पाता है, कैसे हमें देख पाता है, कैसे हम चीज़ें देख पाते हैं आई की वजह से। तो क्योंकि हमारे आई का कुछ स्पेशल स्ट्रक्चर होता है, इसके पास कुछ स्पेशल सेल्स होती हैं, ठीक है, स्पेशल सेल्स होती हैं जिनकी जो मदद करती हैं ना, जो हमें मदद करती हैं कि हम कैसे देख पाएंगे। They help us to see, there are some special cells inside our eye. हमारे आई के अंदर कुछ स्पेशल सेल्स होते हैं और जो एज अ फोटो रिसेप्टर काम करते हैं, ठीक है। तो हम बोल सकते हैं कि eye works as a फोटो रिसेप्टर। फोटो रिसेप्टर मतलब फोटो मीन्स होती है लाइट, रिसेप्टर मतलब रिसीव करना, यानी कि आई हमारा क्या करता है, लाइट को रिसीव करता है और उस लाइट को रिसीव करने की वजह से क्या होता है, हमारे आई के अंदर इमेज बनती है और इस इमेज को समझाने का काम हमारा ब्रेन करता है। तो चलिए पहले हम आउटर स्ट्रक्चर देख लेते हैं अगर आई की बात करते हैं, ठीक है। इससे पहले एक और बात समझ लो कि ये जो हमारा आई होता है, ठीक है, अगर आप अपनी आँख को देखोगे तो आँख जो है वो अंदर फिट होता है, एक सॉकेट होता है, इस तरीके से हमारा आई का सॉकेट होता है, ठीक है, बोन्स का सॉकेट होता है और इस बोन के सॉकेट के अंदर हमारा आई फिट होता है, इस बोन के सॉकेट के अंदर हमारा आई फिट होता है। तो हम बोल सकते हैं कि हमारा जो आई है, ठीक है, ये देख लो यहाँ पर अगर पिक्चर देख सकते हो तो ये देखो, ये सॉकेट ऑफ बोन है, बोन है, यहाँ पर आप टच करोगे तो आपको फील होगा, बोनी स्ट्रक्चर है जिसके अंदर हमारा ये आई जो है, ये आई जो है वो फिट है इसके अंदर, ठीक है, इसके अंदर हमारी आई जो है वो फिट है, ठीक। तो देखो यहाँ इसी बात को हम लिख लेते हैं। अगर आपसे पूछ ले कि आई जो है वो आ, कैसे कहाँ फिट होता है, तो आई जो है हमारा, आईज आर फिटेड, हमारी जो आईज हैं ये फिट होती हैं किसके अंदर, fitted in the orbits of और in the socket, in the orbits और in the sockets of skull bone. हमारा जो स्कल बोन है उसके सॉकेट के अंदर फिट होते हैं हमारे दोनों आँख, ठीक है, एक राइट साइड और एक लेफ्ट साइड। अब बात करते हैं हम थोड़ा एक्सटर्नल स्ट्रक्चर देखते हैं, बाहर की बातें देखते हैं। तो ये हमारा जो स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है इसको हम बोलते हैं आईब्रोज, ठीक है, इसे क्या बोलते हैं, आईब्रोज बोलते हैं। ये ये जो पोर्शन है इसे हम बोलते हैं eyelashes, these are eyelashes, upper eyelashes, lower eyelashes, ये भी आई लैशेस हैं, ठीक है, ये अपर है और ये लोअर आई लैश है, ठीक है, upper eyelashes and lower eyelashes, ठीक है। और यहाँ पर आपको कुछ पिंक पार्ट दिखेगा, यहाँ पर कुछ पिंक रेडिश पार्ट दिखता है which is called nictitating membrane, nictitating membrane. देखो हम इन सब के बारे में डिस्कस करेंगे। और ये हमारा ये पूरा का पूरा ये जो पोर्शन हमें वाइट और ये पूरा दिख रहा है, ये पूरा हमारा आई का पोर्शन है, एक्चुअल आई बॉल जिसको कहते हैं, ठीक है। हम पूरा आई बॉल नहीं देख पाते क्योंकि आई बॉल हमारा अंदर फिट होता है, हम सिर्फ आगे की पार्ट ये देख पाते हैं, सिर्फ ये आगे वाला पोर्शन देख पाते हैं, ठीक है।
चलो बात करते हैं। So these things like eyebrows, upper eyelashes, lower eyelashes, ये क्या है? ये प्रोटेक्टिव लेयर है एक्चुअली में, ये प्रोटेक्शन प्रोवाइड करते हैं हमारे जो आईज हैं उनको क्या करते हैं, प्रोटेक्ट करते हैं। लेकिन ह्यूमन के केस में हमको ये चीज़ें देखने को नहीं मिल पाती हैं। लेकिन अगर हम बात करते हैं कैमल की, ठीक है, अगर हम कैमल की बात करेंगे तो कैमल कहाँ रहता है? डेजर्ट में। और डेजर्ट में जब सैंड उड़ता है तो उसकी आँखों में सैंड जा सकता है जो इंजर्ड कर सकता है उसकी आई को। तो वहाँ पर आप देखोगे कि इनके जो आईब्रोज होते हैं या उनकी जो आई लैशेज होती हैं, आई लैशेज बहुत बड़ी बड़ी होती हैं, और जब भी ऐसा कुछ होगा तो उनकी आई लैशेज क्या करती हैं, इनकी आईज़ को कवर कर लेती हैं। और जब ये आईज़ को कवर कर लेंगी, these eyelashes, when these eyelashes will cover the eye of camel, तो उससे क्या हो जाएगा, आई जो होगा वो प्रोटेक्ट हो जाएगा, सैंड पार्टिकल्स आईज़ के अंदर नहीं जाएंगे और आई जो होगी वो क्या हो जाएगी, वो इंजर होने से बच जाएगी, ठीक है। बट ह्यूमन के केस में ऐसा है नहीं, क्योंकि ह्यूमन जो होते हैं वो ऐसे अडेप्टेड नहीं हैं। हम इस वजह से, क्योंकि हम ऐसे एरिया में नहीं रहते हैं, ठीक है, हम ऐसे एरिया में नहीं, हम तो डेजर्ट में रह नहीं रहे हैं वहाँ पर लॉन्ग टाइम से, ठीक है। तो वहाँ जो कैमल है वो हमेशा डेजर्ट में रह रहा है, और हम इंटेलिजेंट पीपल हैं तो हमें पता है कि हमें आसपास डस्ट नहीं रखना है, या डस्ट अगर आता है तो हम तुरंत अपनी आईलिड्स को क्लोज कर लेते हैं, ठीक है। आईलिड्स यानी ये जो हमारी पलकें हैं, ये जो पूरा का एरिया है, इसको हम कवर बंद कर लेते हैं, और जैसे हम इसको पलकों को बंद कर लेते हैं, अपने आईलिड्स को क्लोज कर लेते हैं, तो कोई भी डस्ट अंदर जाने का चांस नहीं होता। अब बात करते हैं हम इस निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन के बारे में। अगर आप अपनी आई को देखोगे तो कोने में कुछ रेडिश कलर का स्ट्रक्चर होता है। एक्चुअली में ये निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन एक वेस्टिजियल ऑर्गन है। What it is? It is a vestigial organ. ये क्या है? ये एक वेस्टिजियल ऑर्गन है। अब बात ये आएगी कि ये वेस्टिजियल ऑर्गन क्या होते हैं। सुनो बच्चों, वेस्टिजियल ऑर्गन क्या होते हैं? वेस्टिजियल ऑर्गन्स वो होते हैं जो एक्चुअल में कभी हमारे एंसेस्टर्स में फंक्शनल थे, ठीक है। हमारे जो एंसेस्टर थे, they, they were, they were functional, functional in our ancestors. हमारे जो पूर्वज थे वो उनमें कभी इसका यूज़ था, बट क्योंकि हम अब हम में इसका यूज़ नहीं है तो ये क्या होगा, धीरे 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 आने वाली जनरेशन में ये ख़त्म होते गए, ख़त्म होते गए, और आज के टाइम पर ये इनका सिर्फ थोड़ा बहुत पोर्शन पाया जाता है और ये पोर्शन फंक्शनल नहीं होता, ये फंक्शनल नहीं होता। Now they are not functional, ठीक है, now they are not functional, यानी कि अभी हमारी बॉडी में इसका कोई यूज़ नहीं है और ना ही ये कोई काम करता है, बस थोड़ा बहुत पोर्शन पाया जा रहा है क्योंकि धीरे धीरे स्ट्रक्चर रिड्यूस हो जाता है। और ये आने वाली, हो सकता है आने वाले थाउजेंड ईयर्स बाद आ, या लैक्स ईयर के बाद क्या होगा, ये स्ट्रक्चर पाया ही ना जाए, ठीक है? तो वेस्टिजियल ऑर्गन्स ऐसे ऑर्गन्स होते हैं जो कभी हमारे एंसेस्टर्स में होते थे क्योंकि वो उसका यूज़ करते थे, आज हम में नहीं पाए जाते क्योंकि इसका हमारी बॉडी में कोई यूज़ नहीं। एंसेस्टर भी क्या कहें, जहाँ से हमारा ओरिजिनेट हुए हैं, हम कहाँ से ओरिजिनेट हुए, कहीं ऐसा माना जाता है कि कभी ना कभी जो लाइफ है, जो लाइफ है वो कहाँ से ओरिजिनेट हुई है, वाटर से ओरिजिनेट हुई है। तो देखो ये निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन का एक्चुअली वर्क क्या है। These nictitating membrane जो होते हैं ये वाटर से प्रोटेक्शन, वाटर में विजन प्रोवाइड करते हैं, ठीक है, पानी में देखने में हेल्प करते हैं और आँखों को प्रोटेक्ट करते हैं पानी से। तो ये कहाँ देखने को मिलेंगे, फिशेस में, जो फिश होती हैं, मछलियाँ होती हैं, उनमें ये पूरा होता है, उनमें ये जो होता है ये पूरी तरह से पाया जाएगा। अगर मैं बात करूँ तो उनमें ये देखो ये पूरी तरीके से ये यहाँ पूरा कवर करेगा, वेट, ठीक है, उनमें ये पूरी तरीके से पाया जाएगा इस तरीके से, ठीक है। जो, जो मछलियाँ होती हैं, ठीक है, उनमें ये पूरा कवर करेगा। क्यों? क्योंकि उनको पानी में ही रहना है, लेकिन हम में तो कोई यूज़ है नहीं क्योंकि हम तो वाटर में रह नहीं रहे, तो हमारे अंदर इसका कोई यूज़ नहीं है, इसलिए ये रिड्यूस हो चुका है। बट फिश में ये पूरी तरीके से कवर किया रहता है आई को, क्योंकि पानी में देखने में हेल्प करता है प्लस प्रोटेक्ट करता है आई को, ठीक है। बात समझ में आ गई होगी आपको, अगर नहीं समझ में आई होगी तो एक बार रिवाइज करके फिर से वीडियो देखना, ठीक। तो ये बात तो हुई आई के बारे में। एक और इम्पॉर्टेंट बात कर लेते हैं हम आई के बारे में, जो हमारा ह्यूमन आई है, हम ह्यूमन आई की बात कर रहे हैं। ह्यूमन आईज जो हैं बच्चों, दी these human eyes, हमारी जो दो आँखें हैं, ये हमें प्रोवाइड करती हैं, have provide us, provide us three D vision. Three D vision मतलब हम थ्री डायमेंशनल इमेज देख पाते हैं, आगे की, साइड की, सभी तरह हम थ्री साइड, थ्री डायमेंशन यानी थ्री साइड से इमेज को हम आइडेंटिफाई कर पाते हैं। ऐसा नहीं कि सिर्फ हमको सामने वाला पार्ट दिख रहा है, साइड वाला नहीं, हमें साइड के भी चीज़ें दिखती हैं, हमें साइड साइड का भी पोर्शन दिखता है। अगर हम किसी पर्सन को फ्रंट से देख रहे हैं तो उसके साइड साइड की भी चीज़ें दिखती हैं, थोड़ा थोड़ा ऊपर का भी, हेड का भी थोड़ा सा ऊपर का दिखता है, ठीक है। तो हमें थ्री डी विजन दिखता है, ठीक है। तो ह्यूमन आई जो होती हैं वो थ्री डी विजन प्रोवाइड करती हैं, ठीक है। अब देखो यहाँ पर एक और बात बता देती हूँ, यहाँ मैं एक और बात बताती हूँ, पहले इसको इरेज कर देते हैं, ठीक है, कोई डार्क सा कलर लेते हैं। देखो ये है हमारा आईलिड, ठीक है, ये आईलिड है, ये आपका आई लैशेस, ठीक, ये आईब्रोज। चलिए अब आगे बात करें, यहाँ पर, यहाँ पर कहीं पर, ठीक है, इसी कलर को लेते हैं, यहाँ पर कहीं पर इस तरीके से, यहाँ पर कहीं पर, दोनों आंखों की बात बता रही हूँ मैं, यहाँ पर कहीं पर हमारी जो आईज हैं, ठीक है, ये यहाँ पर कहीं पर आईलिड के अंदर, आईलिड के पीछे, यानी जब आप पलके पलट पलटोगे, उसको टर्न करोगे तो अंदर, जो कि हम नहीं कर सकते, ठीक है। तो इसके अंदर यहाँ पर एक ग्लैंड पाया जाता है, एक एक ग्रुप ऑफ सेल्स होते हैं, ठीक है। ये हमारा आईलिड है, आईलिड के अंदर एक ग्लैंड होता है जिसको बोलते हैं लैक्राइमल ग्लैंड। क्या बोलते हैं? लैक्राइमल ग्लैंड, ठीक है। और ये दोनों आँखों में होता है, ठीक है। और इसी लैक्राइमल ग्लैंड, ये जो लैक्राइमल ग्लैंड होता है, these are group of cells. मैंने आपको पहले भी बताया है कि glands are group of cells and these cells secrete some special type of liquid which are very useful for our body, ठीक है। ये कुछ केमिकल सिक्रीट करते हैं जो हमारी बॉडी में पर्टिकुलर फंक्शन को कराते हैं। तो लैक्राइमल ग्लैंड क्या है? एक ग्लैंड है जो कि हमारी आईलिड में पाया जाता है, ठीक है। दोनों ही आंखों में लैक्राइमल ग्लैंड पाए जाते हैं। और ये लैक्राइमल ग्लैंड मैं क्यों बता रही हूँ आपको बच्चों, देखो ये लैक्राइमल ग्लैंड है और यहाँ से एक ट्यूब निकली होती है जो हमारी आईज पर आती है, ठीक है। और ये लैक्राइमल ग्लैंड क्यों पढ़ा रही हूँ, क्योंकि बेटा दिस लैक्राइमल ग्लैंड सिक्रीट्स, ये क्या सिक्रीट करता है? दिस लैक्राइमल ग्लैंड, क्या स्पेलिंग लिख रही हूँ मैं, this lacrimal gland secretes tear. ये क्या सिक्रीट करता है बेटा? आंसू, आंसू, यानी कि हमारी आंखों से जो आंसू निकलते हैं, एक्चुअल में ये जो टीयर है ये हमेशा प्रोड्यूस होता रहता है, हमेशा निकलता रहता है, ठीक है। तो ये क्या करता है, एक्चुअल में टीयर क्या करता है, हमेशा निकलता है। आप देखोगे आंखें हमेशा गीली रहती हैं, हमेशा भरा रहता है लिक्विड इसके अंदर। आप टच करोगे तो आपके हाथ में पानी लग जाएगा, एक्चुअल में वो टीयर होते हैं। ये टीयर क्या करते हैं, ये भी एक तरह का protective, protective structure, protective chemical कह सकते हैं, ठीक है। ये प्रोटेक्ट करता है, प्रोटेक्ट आवर आईज, ठीक है। किस चीज़ से प्रोटेक्ट करता है? हमारी आईज को प्रोटेक्ट करता है। कैसे प्रोटेक्ट करता है हमारी आईज को, चलो देखते हैं कैसे प्रोटेक्ट करता है आई को हमारे लैक्राइमल ग्लैंड। लैक्राइमल ग्लैंड बच्चों ये क्या सिक्रीट करता है? टीयर्स, ठीक है, आंसू सिक्रीट करता है, ठीक है, टीयर, ठीक, आंसू सिक्रीट करता है। और ये आंसू क्या करते हैं, ये हमारी आई को प्रोटेक्ट करते हैं। प्रोटेक्ट किस चीज़ से करते हैं बच्चों? Protect our eyes, protect our eyes from what, किससे? फ्रॉम माइक्रोब्स, ठीक है, जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो कि हमेशा आते रहते हैं उनसे प्रोटेक्ट करता है, क्योंकि इसमें कुछ केमिकल्स होते हैं जो उन माइक्रोब्स को किल कर देते हैं, तो हमारी आई प्रोटेक्टेड रहती है। ठीक है, और किससे प्रोटेक्ट करता है? ड्राइनेस से, यानी हमारी आँखों को कभी सूखा होने नहीं देता, क्योंकि हमारी आँखें गीली होनी चाहिए। ठीक है, गीला होना ज़रूरी होता है, थोड़ा गीला रहना चाहिए, तो हम ड्राइनेस से प्रोटेक्ट करता है। ठीक, जो कि आजकल बहुत मेजर प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि लॉन्ग टाइम तक मोबाइल फ़ोन यूज़ करने से, कंप्यूटर पे बैठने से क्या होता है, आँखें ड्राई हो जाती हैं और जिससे हमारी आँखें कमज़ोर हो जाती हैं। ठीक है, तो ड्राइनेस से प्रोटेक्ट करता है, माइक्रोब से प्रोटेक्ट करता है। ठीक है, इन सब चीज़ों से क्या करता है, प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है हमारा टीयर हमको। ठीक है, तो इसलिए टीयर बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, और जब हम थोड़े से इमोशनल होते हैं, सेंसिटिव होती है हमारी बॉडी, तो आँखों से आंसू ज़्यादा निकलने लगते हैं स्ट्रेस सिचुएशन में। तो कहाँ से सिक्रीट होता है? लेक्राइमल ग्लैंड में। लेक्राइमल ग्लैंड कहाँ पर है बेटा? आईलिड्स में। ठीक है, जो हमारी आईलिड्स हैं, ठीक है, पलकें हैं, उधर होती हैं। कितनी होती हैं? टू होती हैं। नंबर कितना होता है? टू होता है, एक लेफ्ट आई में, एक राइट I में। अच्छा, आप जब रोते हो, जब रोते हो तो देखोगे ये मान लो ये आई है, रोते हो तो ये नोज़ है, वो आप देखते हो नाक से भी, नोज़ से भी क्या होता है, पानी आने लगता है। वो एक्चुअली में टीयर होता है बेटा, क्या होता है, टीयर होता है। ठीक है, तो यहाँ से ना ये जो आपका लेक्राइमल ग्लैंड है, यहाँ से एक ट्यूब तो आई में आती है और एक ट्यूब बच्चा यहाँ नोज़ के साइड जाती है, नोज़ के साइड। तो इसी वजह से नाक से भी, नोज़ से भी आंसू आने लगते हैं, पानी नहीं होता, वो आंसू ही होता है जो नोज़ से भी आता है। ठीक है, जब आप रोते हो, ठीक है, तब के केस में। तो I think आपको एक्सटर्नल तो समझ में आ गया होगा कि कैसे कैसे पार्ट होते हैं, क्या क्या होते हैं और क्या क्या काम करते हैं। चलो बच्चों, अब हम एक्सटर्नल अगर आई को देखते हैं तो हमारा आई जो है ना, eye is a spherical structure. It eyes are spherical in shape, spherical in shape कैसे होते हैं? स्फीयर जैसे होते हैं। ठीक है, स्फेरिकल इन शेप। हमारी जो आंखें होती हैं वो स्फीयर शेप की होती हैं, स्फेरिकल होती हैं। ठीक, देख सकते हो। लेकिन अगर आप देखोगे, अगर मैं इस वाले स्ट्रक्चर को फोकस करती हूँ, ये वाला पिक्चर देखो, इस वाले पिक्चर को देखो तो ये हमारा स्फीयर हो गया, लेकिन देखो थोड़ा सा उभरा हुआ दिख रहा है। ठीक है, थोड़ा सा आगे से आपको उभरा हुआ दिख रहा है, ये आगे वाला पार्ट जो है ना वो थोड़ा सा फूला हुआ होता है। तो हमारा आई एक्चुअली में बेटा ऐसा होता है, ठीक है, आगे से बॉल जैसा होता है और आगे से थोड़ा सा ऐसा फूला हुआ होता है। और ये फूला हुआ जो पोर्शन दिख रहा है वो हमारा ये जो कलर वाला पार्ट दिख रहा है ना, फूला, ये जो आगे का फूला हुआ पोर्शन होता है, एक्चुअल में यही वो पोर्शन है बेटा, यही वो पोर्शन है जहाँ से हम देख पाते हैं। ठीक है बच्चे, यही वो पोर्शन है जहाँ से हम देख पाते हैं, जहाँ से लाइट जो होती है वो हमारी आँखों के अंदर एंटर करती है। बाकी ये जो पोर्शन दिख रहा है ना, ये जो बाकी पोर्शन आपको दिख रहा है, दिस पोर्शन, ठीक है, ये जो पोर्शन दिख रहा है आपको बाकी, ये जो आपको ये पूरा पोर्शन दिख रहा है ना, ये पोर्शन, इसके अलावा ये तो वाइट कलर का पोर्शन है, यहाँ से लाइट एंटर नहीं कर सकती, तो लाइट जो होगी उसकी एंट्री नहीं होगी बेटा, लाइट की एंट्री नहीं होगी। ये जो वाइट पार्ट दिख रहा है, ये जो जितना वाइट पार्ट है, यहाँ से लाइट जो है वो एंटर नहीं कर सकता, लाइट नहीं जा सकता, सिर्फ इसी पोर्शन से लाइट एंटर कर सकता है, सिर्फ इस पोर्शन से लाइट अंदर की तरफ जाता है। ठीक है, पहली बात समझ आ गई कि ये जो वाइट वाला पोर्शन है, light can not enter through this portion, light can only enter through this swollen part. ये जो थोड़ा सा फूला फूला पार्ट है, light can only enter through this part, light सिर्फ इसी पोर्शन से अंदर की तरफ जा सकता है। ठीक है बच्चों, I think you are clear with this. नहीं क्लियर है तो फिर से रिपीट करके देखो, समझ में आ जाएगा। ठीक, इतनी बात क्लियर है। अब हम पढ़ेंगे लाइट, सॉरी आईज के इंटरनल स्ट्रक्चर के बारे में, यानी कि what are the internal parts of our eye and how it works, कैसे लाइट आती है, कहाँ इमेज बनती है, ठीक है, इन सब के बारे में हम डिस्कस करेंगे in next video. So thank you so much.